हेलो एवरीवन, आज हम देखेंगे आईटीआई 20 दिसंबर 2022 के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आए, सारे के सारे 25 क्वेश्चन को हम डिस्कस करेंगे। पूरा के पूरा पेपर का क्या रिव्यू है और आने वाले किस किस टाइप के क्वेश्चन हो सकते हैं आपकी एग्जाम में। तो इसी के साथ जैसे कि कंप्यूटर के क्वेश्चन हम कोई सा डिस्कस करेंगे तो जो उससे रिलेटेड आने वाली एग्जाम में कौन कौन से इंपॉर्टेंट रहेंगे तो उसको भी हम साथ में डिस्कस करेंगे। तो चलिए चलते हैं। जैसे कि कंप्यूटर के आप देख रहे हैं यहाँ पर चार क्वेश्चन समथिंग पूछे गए, मैथ्स के पाँच क्वेश्चन, साइंस के चार, जीके और रीजनिंग के क्वेश्चन आपके पूछे गए। जैसे कि हम रेगुलर बता रहे हैं कि 19 तारीख, 18 तारीख, 17 तारीख जैसे जैसे पेपर हुआ है तो वैसे से रिव्यू जो डाले गए हैं तो उसी हिसाब से रीजनिंग और मैथ्स के क्वेश्चन तो वही आ रहे हैं। तो चलिए आज के इसमें कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं और इससे संबंधित क्या आ सकते हैं क्वेश्चन वो देखते हैं। चलिए एक क्वेश्चन आया था आपका रैम का क्वेश्चन था। जी हाँ, एक रैम का क्वेश्चन था। रैम का फुल फॉर्म तो ध्यान रखिएगा रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है। क्या होता है स्टूडेंट्स? रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है यहाँ पर रैम का फुल फॉर्म। और ये इसमें क्या रहता है, डेटा अस्थायी रूप से रहता है। जी हाँ, ध्यान रखिएगा, इसमें डेटा जो रहता है वॉलेटाइल रहता है। यहाँ पे रैम में ये दो प्रकार की होती है, डी रैम और एस रैम। डी मतलब होता है डायनामिक, एस मतलब होता है स्टैटिक। ठीक है, दो टाइप की रैम होती है, आने वाले एग्जाम में पूछ सकते हैं आपसे। एक पूछा था स्पूफिंग। स्पूफिंग क्या है तो ध्यान रखिए स्पूफिंग भी एक प्रकार की क्या है, हैकिंग है। फेक आईपी इंटरनेट प्रोटोकॉल जो रहता है, आईपी एड्रेस फेक रहता है। जी हाँ, तो उसके द्वारा स्पूफिंग करी जाती है, सिस्टम को हैक करा जाता है। तो ध्यान रखिए स्पूफिंग क्वेश्चन आया था कि हैकिंग के लिए आता है। चलिए उसके बाद जो क्वेश्चन पूछा था जीएस का क्वेश्चन था, ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना, जी हाँ, से संबंधित क्वेश्चन है। लास्ट में हम कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिक के साथ में, जी हाँ, आने वाले एग्जाम के लिए ट्रिक जो रहेगी इंपॉर्टेंट रहेगी साइंस की, हम वो भी डिस्कस करेंगे, तो लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। एक क्वेश्चन था ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना के समय भारत का शासन शासक कौन था, तो इसका सही उत्तर था मुगल सम्राट जहांगीर। जी हाँ, जिन्हें न्याय की जंजीर के नाम से भी जानते हैं, तो जहांगीर याद रखिएगा। ठीक है, एक क्वेश्चन और मैंने आपको बता दिया है, न्याय की जंजीर के नाम से भी जानते हैं जहांगीर, और इस समय कौन थे, जहांगीर थे, मुगल साम्राज्य। चलिए फिर जीएस से क्वेश्चन था आपके इसमें, उदयगिरी की गुफाएँ जो है वो कहाँ पर अवस्थित है, तो उदयगिरी की गुफाएँ कहाँ पर है, विदिशा में। और ये कितनी गुफाएँ, टोटल 20 गुफाएँ, कितनी है, 20 गुफाएँ, आने वाले एग्जाम पूछ सकते हैं। फिर एक क्वेश्चन था भरहुत का स्तूप, जी हाँ, जो है कहाँ पर है, सतना मध्य प्रदेश में है। जी हाँ, और इसको किसने खोजा था, अलेक्जेंडर कनिंघम ने सर्वप्रथम अठारह में इसका पता लगाया था। देन उसके बाद एक क्वेश्चन था बाघ की गुफाएँ कहाँ पर अवस्थित है, तो ये अवस्थित है धार जिले में। जी हाँ, बाघ की गुफाएँ फेमस है प्लेस।
फिर एक क्वेश्चन जीएस का और आया था, पूछा गया था भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जो बनी है वो कौन से नंबर की है, तो पंद्रहवें नंबर पे ऑप्शन थे चौदह, पंद्रह, सोलह, तो फिफ्टीन नंबर की ये थी। जी हाँ, ठीक है। फिर क्वेश्चन था सांची का स्तूप मध्य प्रदेश के किस जिले में है, तो सांची का स्तूप विदिशा जिले में स्थित है, ठीक है। फिर साइंस से रिलेटेड क्वेश्चन आया था आपके एग्जाम में, जी हाँ, साइंस से रिलेटेड जीवाणु से संबंधित रोग के बारे में, जी हाँ, रोग जो था इससे संबंधित क्वेश्चन था आपके एग्जाम में, ठीक है, इससे संबंधित था यहाँ पर एक और क्वेश्चन, और इसी से रिलेटेड आने वाली एग्जाम में हो सकता है, जिस कारण से मैंने यहाँ पर इसकी ट्रिक लिया हूँ। जी हाँ, क्या जीवाणु से संबंधित होने वाले रोग, इसको डिस्कस करते हैं। हमारी ट्रिक दो है, यहाँ पर ध्यान रखिएगा, P H D in T three K two. जीवाणु से एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ बीमारी हम डिस्कस करेंगे। जी हाँ, लास्ट तक बने रहिएगा, सारे के सारे ये बीमारी आपको डिसीज जो है ये पूरी क्लियर हो जाएगी। पी से हमारी ट्रिक जो है यहाँ याद रखिएगा, पी से होती है प्लेग, प्लेग मतलब जिसे काली मौत, ब्लैक डेथ के नाम से भी जानते हैं यहाँ पर, ठीक है, ब्लैक डेथ के नाम से प्लेग को जानते हैं, चूहे के कारण होती है, बैक्टीरिया पाया जाता है। एस से होता है हेजा, हेजा मतलब होता है कोलेरा, कोलेरा जो होता है वो आंत में होता है, आंत मतलब हो गया यहाँ पर इंटेस्टाइन, जी हाँ, इंटेस्टाइन में होता है। फिर एक बीमारी होती है डिप्थेरिया, डिप्थेरिया जो होता है वो नेक में होता है, गले में होता है, ठीक है, कहाँ पर होता है डिप्थेरिया? गले में होता है, जी हाँ। संक्रमित दूध के माध्यम से फैलता है, इन्फेक्टेड, क्योंकि मिल्क में बैक्टीरिया पाया जाता है, जी हाँ, जी हाँ, कच्चे दूध में। फिर उसके बाद एन आई से होता है pneumonia, pneumonia that means N I से यहाँ पर ट्रिक है निमोनिया, निमोना, निमोनिया होता है लंग्स में, फेफड़ों में होता है, यहाँ पर ध्यान रखिएगा। फिर टी से तीन बीमारी थी, टी से टीटनस, जी हाँ, टीटनस बीमारी का नाम है, इसमें इंजेक्शन लगाया जाता है। टी से था टाइफाइड, टाइफाइड भी किसको प्रभावित करता है? आंत को, इंटेस्टाइन को, टाइन को प्रभावित करता है। एक बीमारी जो है टीबी है, जी हाँ, कौन सी बीमारी है? टीबी। टीबी मतलब होता है ट्यूबरक्लोसिस, इसमें इंजेक्शन लगाया जाता है, बीसीजी का इंजेक्शन लगाया जाता है, बेसिलस कालमेट ग्वेरिन का इंजेक्शन वैक्सीन जो है इसमें बीसीजी की लगती है। बेसिलस कालमेट जो व्यक्ति थे उन्होंने इसकी खोज करी थी, जिसका आंसर इसी नाम पर रखा गया है टीबी। और अंग प्रभावित करता है फेफड़े, फेफड़े मतलब क्या हो गया? लंग्स, लंग्स को ये क्या करती है? प्रभावित करती है, ठीक है। तो ये थी ट्रिक। रीजनिंग से पेपर कटिंग में क्वेश्चन आया था, जी हाँ, पेपर को फोल्ड करते जाते हैं, फिर लास्ट में यहाँ पर कट लगा देते हैं, देन इसको ओपन करने के बाद कौन सी इमेज बनती है, उस टाइप से यहाँ पर क्वेश्चन था, जी हाँ, ठीक है। एक क्वेश्चन वेन डायग्राम से आ ही रहा है आपके एग्जाम में, तो ये जो रेगुलर क्वेश्चन है, ये तीन टॉपिक आप पढ़ के जीएस के मैथ्स में जो आपके रेशियो के क्वेश्चन आ रहे हैं, परसेंटेज के क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है।
रीजनिंग और ब्लड रिलेशन से आ रहा है, सीरीज से आ रहा है, तो यहाँ पर आप नॉर्मली आराम से गेन कर सकते हैं जीएस का। सिंप्लीफिकेशन था, ठीक है। पासे से भी क्वेश्चन दो तीन बार एग्जाम में आ चुके हैं, यहाँ पर लगातार आ रहे हैं, तो पासे वाले भी आप कर सकते हैं, टॉपिक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देन और चीज़ें डिस्कस करते हैं स्टूडेंट्स हम। अब कुछ फुल फॉर्म भी डिस्कस करें क्योंकि फुल फॉर्म रेगुलर आपके एग्जाम में आ रहा है, क्योंकि तीन दिन से हम देख रहे हैं सारी शिफ्ट में। यूपीएस का याद रखिएगा, अनइंटरप्ट पावर सप्लाई, जी हाँ अनइंटरप्ट पावर सप्लाई होता है। जीपीएस होता है ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम होता है जीपीएस। देन एसएमटीपी जो एग्जाम में आ चुका है, सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल होता है, जी हाँ क्या होता है, सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल होता है। देन उसके बाद कोबोल का भी याद रखिएगा, कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज, जी हाँ कोबोल का क्या होता है, common business oriented language. CCTV का ये फुल फॉर्म याद रखिएगा, close circuit television, close circuit television, ठीक है। फिर देन उसके बाद अगर बात करें आस्की का भी याद रखिएगा, A S C double I, इसका होता है American standard code for information interchange, ठीक है। आस्की का भी याद रखिएगा, American standard code for information interchange क्या होता है, यहाँ पर इसका फुल फॉर्म होता है आस्की का। रैम रोम का तो आपको जनरली पता ही है, यहाँ पर डबल ई पी रोम का भी याद रखिए, डबल ई पी रोम, इसका फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रिकल इरेजेबल, ठीक है, इलेक्ट्रिकल इरेजेबल प्रोग्रामेबल। बाकी रीड ओनली मेमोरी आप सभी को याद होगा ही सरी, जी हाँ। किसके बारे में बात कर रहे हैं यहाँ पर, डबल ई पी रोम के बारे में बात करी थी, इलेक्ट्रिकल इरेजेबल प्रोग्रामेबल, ये तीन नाम याद रखिएगा। बाकी रीड ओनली मेमोरी सिमिलर है, ठीक है। तो वीडियो को हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, रेगुलर आपके पास अपडेट रहेगी, एमपी की जितनी भी एग्जाम है सारे पेपर के रिव्यू भी रहेंगे। Thank you so much.